बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे trends in acid base behaviour of oxides of third period element. तो हमारे सामने लिस्ट है, लेफ्ट टू राइट उसको पढ़ना है। एक्सट्रीम लेफ्ट पे जो है हमारे पास स्ट्रांगली बेसिक ऑक्साइड्स हैं, एक्सट्रीम राइट पे हमारे पास स्ट्रांगली एसिडिक ऑक्साइड हैं। दरमियान में A L two O three है, ये एम्फोटेरिक है। इनको हम ज़रा डिटेल में पढ़ने के लिए हमने तरीकाकार ये रखा है कि वाटर के साथ इंटरेक्शन देखेंगे, एसिड के साथ और बेस के साथ इसका बिहेवियर देखेंगे ऑक्साइड्स का, तो हम जज करेंगे कि ये इनका बिहेवियर कैसे है। सबसे पहले बात करते हैं सोडियम ऑक्साइड की। स्ट्रांगली बेसिक ऑक्साइड है, पानी में डालें तो 14 पीएच का सोल्यूशन हमें देता है। वजह क्या है, इसके पास ऑक्साइड आयन होता है जो क्या करता है, एडहायर हो जाता है, कंबाइन होता है हाइड्रोजन आयंस के साथ, न्यूट्रल न्यूट्रल करेगा ना। तो हमारे सामने पहला रिएक्शन दिया हुआ है, वाटर के साथ इंटरेक्ट किया और सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस हमें जनरेट किया। अगर हम इसको एसिड के साथ ट्रीट करें तो एसिड के साथ ट्रीट करेंगे तो हमारे पास साल्ट एंड वाटर आएगा। दूसरे नंबर पे हमारे पास मैग्नीशियम ऑक्साइड, लेकिन ये इसमें चा, चार्जेस देख लें, मैग्नीशियम का जो चार्ज है आयन का प्लस टू है और ऑक्साइड आयन का नेगेटिव टू, तो ये स्ट्रांगली एडहायर होते हैं एक दूसरे के साथ, इजीली डिसोसिएट नहीं होंगे तो हल नहीं होंगे पानी में। बहरहाल इसको पानी में हल करने के लिए, रिएक्ट कराने के लिए जो कंडीशन है, एक तो इसको पाउडर बना के पानी में डालो, अच्छी तरह शेक करो, फ़र्ज़ कर लो कि वन परसेंट हल हो ही जाता है, तो एक इंटरेक्शन होगा, सोल्यूशन बनेगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, लेकिन वीक वीक है, यानी P H nine P H nine तक ये हमें दे देगा, सोडियम के मुकाबले में वीक है। अगर हम इसको एसिड के साथ ट्रीट करें तो एसिड के लिए हमें कंडीशन देनी होगी डाइल्यूट वार्म हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, हमारे पास रिजल्ट में साल्ट एंड वाटर दे रहा है, मैग्नीशियम क्लोराइड साल्ट। इसी तरह अगर हम बात करें एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, तो ये एम्फोटेरिक है, एसिड के साथ जब रिएक्ट करता है तो ये बेस की तरह बिहेव करता है, और बेस के साथ रिएक्ट करे तो एसिड की तरह। वाटर के साथ नहीं रिएक्ट करना चाहता क्योंकि इसके स्ट्रॉन्ग जो लेटेस्ट है वो पानी के साथ इंटरेक्शन बिल्कुल नहीं बनाएगी, तो आपस में एडहायर बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से टाइटली बाउंड होते हैं। एसिड के साथ रिएक्ट करें तो सॉल्ट एंड वाटर दे रहा है हमें, लेकिन कंडीशन देनी है हॉट डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। बेस के साथ अगर रिएक्ट कराते हैं तो बेस हम ले लेते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ नहीं बताई कि एल्यूमिनियम जो है बेस के साथ जब रिएक्ट करेगा तो उसका जो एनायनिक हिस्सा है वहाँ पर पाया जाएगा, यानी एक कैटायनिक हिस्सा होता है कंपाउंड जब बन जाता है, एक उसका एनायनिक हिस्सा है, तो एनायन हिस्से में यह हमें नज़र आएगा। ज़रा हम देख लेते हैं, प्रोडक्ट आपके सामने बना हुआ है। बेस के साथ इसको ट्रीट किया तो हमारे पास जो प्रोडक्ट आया ये है टेट्रा हाइड्रोक्सो एल्यूमिनेट। इसमें पहला हिस्सा सोडियम आइन है, सोडियम पॉजिटिव, तो दूसरा हिस्सा A L O H four है, ठीक है, टेट्रा हाइड्रोक्सो एल्यूमिनेट, तो यहाँ पर एल्यूमिनियम मौजूद है। अच्छा, अगर हम देखें फास्फोरस का रिएक्शन, फास्फोरस जो है फाइव ऑक्साइड हम ले रहे हैं, वायलेंट रिएक्शन होता है, सोल्यूशन बनता है।
बहुत सारे एसिड्स बनते हैं, लेकिन ये कंडीशन पर डिपेंड करता है कि हम जो ले रहे हैं यहाँ पर एक ले रहे हैं फॉस्फोरिक एसिड, ठीक है, फॉस्फोरिक फाइव एसिड भी कहते हैं, ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड भी कहते हैं। इसके लिए रिएक्शन आपके सामने दिया हुआ है। अगर इसको बेस के साथ ट्रीट करें तो एसिडिक, एसिडिक ऑक्साइड है, ये बेस के साथ किस तरह बिहेव करेगा ये डिपेंड करता है कि कंडीशन क्या है। तो तीन किस्म की कंडीशन आपके सामने दी हुई है इधर। अगर इन तीनों कंडीशन को आप देख लें तो हमारे पास मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। एक में पहली कंडीशन में वन मोल सोडियम हाइड्रोक्साइड, दूसरे में टू मोल, तीसरे में थ्री मोल। तो बिलतरतीब इन्होंने फिर हाइड्रोजन आयन उतने रिप्लेस किए हैं, उतने हाइड्रोजन आयन जो है आगे रिप्लेस किए हैं और वाटर बनाए हैं, उतने वाटर मालिक्यूल बनाए हैं। तो आपने ज़रा ये रिएक्शन देखना है, एक एक हाइड्रोजन रिप्लेस करेंगे और आगे उतने ही वाटर मालिक्यूल ऐड करते जाएंगे। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि अगर डायरेक्ट रिएक्शन हो जाए सोडियम हाइड्रोक्साइड का फास्फोरिक, ये पेंटा ऑक्साइड जो है, फास्फोरस पेंटा ऑक्साइड जो है, तो हमारे पास प्रोडक्ट ऊपर बढ़ेगा जो आखिरी रिएक्शन में दिया हुआ है। सल्फर डाइऑक्साइड की बात करते हैं, दो किस्म के ऑक्साइड्स हैं इसके। एक हमारे पास है सल्फर डाइऑक्साइड, पानी में हल होगा तो सल्फ्यूरस एसिड बनाएगा। दूसरा हमारे पास है, अगर बेस के साथ इसका रिएक्ट कर, करा दें तो बेस के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस हो या कैल्शियम ऑक्साइड बेस हो, रिएक्शन देख लें, सोडियम सल्फाइड बनाता है। अगर सोडियम सल्फाइड मज़ीद वाटर के साथ और सल्फर डाइऑक्साइड के साथ इंटरेक्ट करे तो सोडियम बाइसल्फाइड बनाएगा। कैल्शियम ऑक्साइड के साथ हो तो कैल्शियम सल्फाइड बनाएगा। सल्फर ट्राइऑक्साइड की बात करते हैं। सल्फर ट्राइऑक्साइड बहुत वायलेंट रिएक्शन करता है और फॉग सी पैदा कर देता है, कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के ड्रॉपलेट्स पैदा करते तो ख़तरनाक है। रिएक्शन अगर बेस के साथ देखें तो जिस तरह पहले सल्फर डाइऑक्साइड रिएक्ट करता है ये भी रिएक्ट करता है, लेकिन ये कैल्शियम सल्फेट बनाएगा। क्लोरीन के ऑक्साइड देख लें तो क्लोरीन के हमारे पास जो है दो किस्म के ऑक्साइड जो है ना हमने देखने हैं। वैसे तो बहुत सारे ऑक्साइड्स हैं, लेकिन दो हमने जो देखने हैं, एक है डाइक्लोरीन हेप्टा ऑक्साइड और दूसरा है डाइक्लोरीन मोनो ऑक्साइड। तो पहले जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट वाला है डाइक्लोरीन हेप्टा ऑक्साइड, वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो हमें क्या चीज़ दे रहा है, परक्लोरिक एसिड दे रहा है, ठीक है। इसका पीएच सल्फ्यूरिक एसिड से भी ज़्यादा है, ज़ीरो के करीब करीब होगा, ठीक है। अब अगर देख लें इसको, ये परक्लोरिक एसिड बेस के साथ कैसे बिहेव करेगा, तो हमारे पास एक प्रोडक्ट आ रहा है सोडियम क्लोरेट का।
और वाटर जनरेट कर रहा है। ये सोडियम क्लोरेट सेवन है, ठीक है, सोल्यूशन बनता है इसका। अगर डायरेक्ट रिएक्ट कराएं इसको, हेप्टाऑक्साइड जो है डाइक्लोरो हेप्टाऑक्साइड, डाइक्लोरीन हेप्टाऑक्साइड का डायरेक्ट रिएक्ट कराएं अगर बेस के साथ, तो भी हमारे पास सोडियम क्लोरेट आ रहा है। अब हम बात करते हैं क्लोरीन वन ऑक्साइड की। वाटर के साथ अगर इसका इंटरेक्शन करा दें, हाइपोक्लोरस एसिड आएगा, या हाइपोक्लोरस एसिड बेस के साथ जब ट्रीट होता है तो क्या देता है, ये आपके पास बता रहे हैं सोडियम क्लोरेट वन, या इसको सोडियम हाइपोक्लोराइड भी कहते हैं। लेकिन अगर इसका डायरेक्ट रिएक्शन करा दें बेस के साथ तो भी हमारे पास यही सोडियम क्लोरेट वन आएगा, या सोडियम हाइपोक्लोराइड इसको कहते हैं। सोल्यूशन हमारे पास वाटर के अंदर है ये। Thank you very much.